नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूँ आपका। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे ऊंच के शनि के ऊपर। कुंडली में अगर शनि ऊंच का है तो आपको उसके किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे, शनि अगर ऊंच के हैं तो किस प्रकार के रिजल्ट आपको देंगे। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में हम जानेंगे शनि के इफेक्ट अगर शनि नीच के हैं तो। आपको वीडियो आसानी से समझ में आ जाए तो इसलिए पहले आपको कुछ शनि के बारे में बताना चाहता हूं। शनि आपके पराक्रम को दर्शाते हैं। शनि परिश्रम के कारक है, शनि कर्म के कारक है, तो शनि को न्याय के कारक माना जाता है। शनि लग्न शनि या शनि खोज के कारक माने जाते हैं, गहरी खोज के कारक माने जाते हैं। साथ ही साथ दुख बीमारी के भी कारक शनि माने जाते हैं। मेडिकल astrology की अगर बात करें तो शनि बीमारी को दर्शाते हैं, घुटने को दर्शाते हैं, पैरों की समस्या दर्शाते हैं। साथ ही साथ शनि अगर नीच के हैं तो जिंदगी को संघर्ष के साथ साथ व्यक्ति को मानसिक रूप से भी परेशान करते हैं। अब ये मैंने बताया शनि किस चीज के कारक है, पर आप समझ रहे होंगे शनि अगर शनि तो हमेशा खराब फल देते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कुंडली में शनि ऊंच के हैं, कोई भी ग्रह अगर ऊंच का है शनि में, इसी प्रकार शनि अगर कुंडली में ऊंच के हैं तो उसके परिणाम आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेंगे, अच्छे परिणाम। बट शनि अगर ऊंच के हैं, अगर वृषभ लगन है, जैसे ये सात लिखा है लगन में, ये तो तुला लगन हुई। अब शनि कहीं पर भी हो, किसी भी भाव में हो, अगर केंद्र में, पांचवें भाव में, भाग्य भाव में, लाभ भाव में और धन भाव में ऊंच के हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे। बट ज्यादा अच्छा रिजल्ट आपको तब मिलेगा अगर वृषभ लगन है, यानी दो लिखा है लगन में, वृषभ लगन है, तीन लिखा है लगन में, मिथुन लगन है, छह लिखा है लगन में, कन्या लगन है, सात लिखा है तुला लगन है, दस और ग्यारह मकर और कुंभ लगन है। इन लगनों में शनि ऊंच के हैं तो आपको बहुत अच्छा फायदा देंगे। शनि पहले, चौथे, सातवें और दसवें भाव में ऊंच के हैं तो ये सस नामक पंच महापुरुष राजयोग भी बनाते हैं। अब इसके किस तरह के परिणाम होंगे या शनि अगर ऊंच के हैं तो किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे, इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, शनि के बारे में मैं बताता हूं, जो रिजल्ट देने की क्षमता शनि रखते हैं और कोई दूसरा ग्रह नहीं रखता। आपने देखा होगा कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो नीचे से ऊपर पहुंच जाते हैं, राजा से या फिर राजा से रंक बना देते हैं, उसमें शनि का अहम रोल रहता है। किसी की कुंडली के अंदर अगर शनि नीच का है तो उसे आकस्मिक लॉस, आकस्मिक परेशानी, जिंदगी के अंदर दिक्कतें देखने को मिलती हैं। इसी प्रकार शनि कुंडली के अंदर ऊंच के हैं और अच्छी स्थिति में है तो आप समझ लीजिए शनि की दशा अंतर्दशा में आपको हंड्रेड परसेंट फायदे होंगे। साथ ही साथ शनि कर्म के कारक हैं तो आपके कर्म बहुत अच्छे होने चाहिए, परिश्रम जरूर करना चाहिए। परिश्रम के कारक हैं तो मेहनत जरूर करिए, शनि रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट देंगे ही देंगे। अब शनि ऊंच के कैसे समझे? तो कुंडली के अंदर जो बीस है, बीस यानी जहाँ पे सात लिखा हो तो वो तुला राशि हुई। सात नंबर में अगर शनि हुए तो उसका मतलब यहाँ पे शनि ऊंच के समझे जाएँगे। और शनि की डिग्री अगर 20 डिग्री तक है तो वही शनि पूर्ण रूप से परम उच्च के होंगे और अपना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे। तो 20 डिग्री तक तुला राशि में शनि ऊंच के समझाए, ऊंच के समझे जाएँगे। और वो केंद्र में अगर हुए पहले, चौथे, सातवें, दसवें में, तो यहाँ पे वो शश नामक पंचमा पुरुष राज योग भी बनाते हैं और जिंदगी के अंदर व्यक्ति तमाम सुख प्राप्त करता है। तो किस तरह कब मिलेगा आपको उच्च के शनि के परिणाम? जैसे कि मैंने बताया, शनि अगर कहीं पे भी सात लिखा है उसमें शनि है तो यहाँ पे शनि उच्च क्यों है? शनि की डिग्री 20 डिग्री तक होनी चाहिए। ये दूसरी कंडीशन। जो लगन है वो होनी चाहिए वर्षभ यानी दो लिखा हो, तीन मिथुन लगन हो, छह कन्या लगन हो, सात तुला लगन हो, दस और ग्यारह मकर और कुंभ लगन हो, और कहीं पर भी शनि ऊंच के हो यानी सात नंबर में हो। अगर वो केंद्र में है, त्रिकोण में है, धन भाव और लाभ भाव में है, तो यहाँ पे वो अपने अच्छे परिणाम देंगे। ये तीसरी कंडीशन हुई। ये कंडीशन बननी चाहिए जहाँ पे शनि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे। तो शनि की दशा अंतर्दशा में आपको किस तरह के परिणाम देखने को मिलेंगे? तो जो भी आप परिश्रम करेंगे, जिस तरह का भी काम करेंगे, उसमें आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। शनि अगर उच्च के हैं, आकस्मिक लाभ को दर्शाते हैं। आपके पराक्रम के बाद आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। नौकरी के क्षेत्र में आप अच्छे, एक अच्छा इंडस्ट्रियलिस्ट, राजनीति के क्षेत्र में जातक बहुत अच्छा, नौकरी के क्षेत्र में बहुत अच्छा। शनि को लेबर यानी दास का भी कारक माना जाता है, तो ऐसी व्यक्तियों के अंदर देखे गए हैं कि वो बहुत लोगों को नौकरी पर भी रखते हैं। राजनीति के क्षेत्र में अगर शनि उच्च के हैं तो ऐसे जातकों को देखा गया कि वो बहुत अच्छे राजनीति के क्षेत्र में बहुत अच्छी ऊंचाइयों को छूते हैं। आपको मैंने बताया शनि अगर ऊंच के हैं और उसके किस तरह के परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। शनि अगर लगन में है तो इसका मतलब ये होगा उस जातक की तुला लगन होगी। लगनस्थ शनि बहुत अच्छा नहीं माना जाता, पर तुला लगन के अंदर वो पूर्ण रूप से कारक होते हैं और लगन में बैठे हैं, तो ऐसे व्यक्ति का 36 साल बाद भाग्य उदय होता है।
छत्तीस साल बाद व्यक्ति का भाग्य होता है। छत्तीस साल से पहले शनि पराक्रम, परिश्रम कराते हैं व्यक्ति को, और छत्तीस साल के बाद देखोगे व्यक्ति के अपने आप ही काम बनने लगते हैं। लगन शनि न्याय का कारक होता है। ऐसा व्यक्ति हमेशा घबरा के ज़रूर रहेगा, पर न्याय के प्रति और डिसिप्लिन और कर्म के प्रति हमेशा सचेत रहेगा। इसी प्रकार शनि अगर भाग्य भाव में ऊंच के होकर बैठे तो व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी के अंदर भाग्य का साथ पूर्ण रूप से मिलेगा ही मिलेगा। व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी के अंदर भाग्य का साथ मिलेगा ही मिलेगा। पैतृक संपत्ति और गुरुजनों का आशीर्वाद ऐसे व्यक्ति के पास हमेशा रहता है। अगर शनि दूसरे भाव में उच्च के हैं तो समझ लीजिए कन्या लगन होगी। कन्या लगन और दूसरे भाव में सात उच्च के तो व्यक्ति धनवान होता है। अच्छे कुटुंब यानी धनवान कुटुंब में भी ना पैदा हो, फिर भी कुटुंब से लाभ प्राप्त करने वाला और अपने कुटुंब की सहायता करने वाला होता है। पाँचवें भाव में अगर शनि ऊंच का होकर बैठता है तो ऐसे व्यक्ति की संतान के बाद उसको फ़ायदा होता है। संतान के बाद ज़िंदगी के अंदर तमाम सुख प्राप्त करता है ऐसा व्यक्ति। चौथे भाव के अंदर शनि अगर ऊंच का होकर बैठता है तो जातक को माता का लाभ प्राप्त होता है, बल्कि पैतृक संपत्ति को बढ़ाने वाला होता है। ऐसे जातक के पास मकान, भूमि पोत होती है। दसवें भाव के अंदर अगर शनि ऊंच का होकर बैठता तो कर्मवान होता है। ऐसा व्यक्ति सिंपल फैमिली में जन्मा होता है, बट अपने कर्म से, अपनी मेहनत से ज़िंदगी के अंदर तमाम सुख प्राप्त करता है और ज़िंदगी के अंदर मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति, ये सभी सुख प्राप्त करता है अगर दसवें भाव में शनि ऊंच का होता है। तो दोस्तों, बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने आपको बताया। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करना। शनि का नीलम रतन भी आप पहन सकते हो अगर शनि केंद्र त्रिकोण में अगर है, यानी अगर लगन है वृषभ, लगन है मिथुन, लगन है कन्या, लगन है तुला, लगन है मकर और कुंभ, इन लगनों के अंदर आप शनि का नीलम रतन भी धारण कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।